इस्राइल को तो यहूदियों ने बनाया ही पाकिस्तान को भी यहूदियों नहीं बनाया ये बात मेरी बड़े सारे मेरे मित्र नहीं मानेंगे और पाकिस्तानी मित्र तो बिल्कुल नहीं मानते हैं शायद उनके एहंकार को चोट पहुंचती है लेकिन वो मेरे एक तर्क का खंडन नहीं कर पाते कि अगर मालो तुमने ही बनाया तुम्हारे पास नैचुरल गैस का भंडार था इरान से तुम्हारा बॉर्डर मिलता था एनर्जी की तुम्हारे पास कमी नहीं थी तुम क्यों भिकमंगे रह गए लेकिन आज मैं इस मंच से पाकिस्तान की आवाम से अपील करता हूँ कि आप भी इस मुद्दे पर विचार करें कि हमारे लड़ने से फाइदा किसका और नुक्सान किसका मेरी तो तमन्ना है कि मैं एक दिन लाहर और कराची जाकर वहां की सिविल सेवा परिच्छा के लिए वहां के परतिशपर्दियों को पढ़ाओ भारत की तरफ से free of cost और अकेला नहीं हलाकि उनके सिविल सर्विस में उनका अपना कोई इतिहास है नहीं भारत का वो डाल नहीं सकते तो यॉरप का इतिहास है आशा करता हूँ कि वो मुझे कभी बुलाएंगे जरूर बड़ इक्छा है मेरी कराची और लाहर जाकर वहां की सिविल सेवा के लिए उनको पढ़ाना और उनसे कहना कि कब तक कब तक तुम F-18 खरीदोगे और भीग मांगोगे और कब तक हम राफेल खरीदेंगे और भीग मांगेंगे कब तक हलाकि मैं बड़ा विरोध करता हूँ पाकिस्तान का बहुत सारे मंचों पर उसके पीछे मेरे कारण होते हैं कुछ लोगों को मुझे जब 30 पहुचानी होती है तो मैं कुछ चीज़ें जानबूच कर बोलता हूँ पाकिस्तान हिंदुस्तान भंगलादेश यह सब एक ही भूमी के हिस्से है और कभी न कभी इश्वर ने चाहा शायद हमारे ही द्वारा इन सब का एक संग बनेगा क्योंकि युद्ध किसी भी समस्या का अस्थाई समाधान नहीं है वार आज मैं इस मंच से कह रहा हूँ वार इस नॉट दा पर्मनेंट सलूशन फोर एनी ट्रबल इन दिस वर्ल दुनिया में जितनी बड़ी सी बड़ी समस्यां सॉल्व हुई है सब मेच पर बैट कर ही सॉल्व हुई है कब तक तुम F18 पर बैट के हीद का चान देखोगे और कब तक हम रफेल में खाड़े होके डिप इरिगेशन करेंगे हिंदुस्तान में अगर हम वो सारा पैसा हेल्थ सेक्टर और एजुकेशन सेक्टर में लगा दें तो अगले 10 साल में तुम्हारी भी वाहवा और हमारी भी वाहवा और IP इंडिया पाकिस्तान बन जाएगा इन्विन्सिबल पावर कहते हैं कि रह्मत अली ने कभी सपना देखा था पाकिस्तान का और पाकिस्तान बना मैंने भी सपना देखा है IP का इंडिया पाकिस्तान इन्विंसिबल पावर मैं राज होने की जरुरत नहीं है बिलकुल नहीं है समझने की जरुरत है 100 साल तक यॉरप आपस में लड़ता रहा 100, 100 years war और आज European Union East Germany और West Germany अलग रहे आज जर्मनी एक महाशक्ती है सम मिल कर चल रहे है